सब लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं, सब लोग सो रहे हैं, क्या करें, चाहे महिलाओं के अपराध की बात करें, माइनर्स पे इतने अपराध हुए हैं इस एक साल में, और अब ये जो हुआ है नागौर में, बाड़मेर में, इस तरह की घटनाएं कैसे हो रही है? सीरियसली लें इस चीज़ को। लोगों में जो अपराधी हैं उनमें बिल्कुल भय नहीं है, और जो पुलिस प्रशासन है वो भी पूरी तरह से अपनी कार्रवाई कर नहीं कर रहे हैं। पुलिस गई थी कार्रवाई करने के लिए गांव में, तो गांव वालों ने उन पे पथराव किया। तो ये कौन सी कानून व्यवस्था है? दोषियों को पकड़ने के लिए आप डर रहे हैं कि हम कैसे जाएं, कैसे करें, फिर ऐसे कैसे क्या हो रहा है हमारे प्रदेश में? ऐसे कैसे हो रहा है? मतलब सबके सामने हो रहा है, ये कोई छुपी हुई बात तो है नहीं। ये इनको तो बिल्कुल सीरियसली ले।
बीजेपी से राजसमंद के सांसद और राष्ट्रीय बाघ संरक्षण आयोग के सदस्य Diya Kumari हमारे साथ हैं। दिया जी, आप कह रही हैं कि 26 बाघ रणथंभौर से गायब हो गए और किसी को पता नहीं चला, ये गंभीर विषय है।
बहुत गंभीर विषय है और मैंने पत्र लिखा है आ, मंत्री जी को, प्रकाश जावड़ेकर जी को, कि इस पे कार्रवाई होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, एक सेंट्रल टीम आके पता करे, छानबीन करे कि ये इसके पीछे क्या है, और जो अ, अगर कोई भी दोषी पाया गया तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई भी होनी चाहिए।
ये ब्लेम गेम भी शुरू हो गया है, जो यहाँ के वन मंत्री हैं वो कह रहे हैं ये बीजेपी राज्य के समय का आंकड़ा है।
देखिए, ऐसा है कि उनकी सरकार तो साल डेढ़ साल से अब पावर में है, उन्होंने इसके बारे में कुछ किया नहीं किया। अगर हम लोग ब्लेम गेम शुरू करें तो जब हमारी सरकार दोबारा आई थी सत्ता में, उस समय सरिस्का में एक भी टाइगर नहीं बचा था और उस समय कांग्रेस की सरकार थी। तो ये ब्लेम गेम शुरू करेंगे ना तो इससे किसी का फायदा नहीं होगा। और हमारे आज ये वाइल्ड लाइफ है जिसपे नुकसान पहुंच रहा है, आए दिन कोई ना कोई घटना सामने आती है, चाहे हिरन की शिकार की बात करें, चाहे बाघों की गायब होने की बात करें, कोई ना कोई बात सामने आ रही है। तो मैं तो ये राज्य की सरकार को यही कहूँगी कि थोड़ा ध्यान दें, और कानून व्यवस्था है वो भी बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि ये जब गए थे वहाँ पर कार्रवाई करने के लिए, पुलिस गई थी कार्रवाई करने के लिए गाँव में, तो गाँव वालों ने उन पर पथराव किया। तो ये कौन सी कानून व्यवस्था है? अगर दोषियों को आप पकड़ेंगे नहीं और दोषियों को पकड़ने के लिए आप डर रहे हैं कि हम कैसे जाएं, कैसे करें, तो फिर ऐसे कैसे क्या हो रहा है हमारे प्रदेश में?
इस घटना के बाद प्रियंका गांधी वहाँ आई थी, घूमी, आपको लगता है कि सरकार से उनको पूछना चाहिए था?
पूछना चाहिए था उनको, और मैं तो अभी भी उनको कहूँगी कि इस पे कार्रवाई होनी चाहिए। और जो ये इस तरह से लापरवाह एटीट्यूड है, बिल्कुल ही बेपरवाह जो एटीट्यूड है, बिल्कुल ही केयरलेस एटीट्यूड है, उसमें बदलाव लाएं। और ये जो इस तरह की कोई भी घटना होती है तो सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और ऐसे कैसे हो रहा है, मतलब सबके सामने हो रहा है, ये कोई छुपी हुई बात तो है नहीं। ये इनको तो बिल्कुल सीरियसली लेना चाहिए इस बात को।
बाघों के अलावा जिस तरह से नागौर का वीडियो आया, बाड़मेर का वीडियो आया, अपना दिल दहला देने वाला वीडियो है, किस तरह से आ, समाज में इस तरह की घटनाएं हो रही हैं और सरकार और पुलिस पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
बिल्कुल हो रहे हैं, तभी तो मैं कह रही हूँ आपको कि कानून व्यवस्था बिल्कुल ही बुरी हालत हो रही है कानून व्यवस्था की हमारे प्रदेश में। और सब लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं, सब लोग सो रहे हैं, क्या करें, चाहे महिलाओं के अपराध की बात करें, माइनर्स पे इतने अपराध हुए हैं इस एक साल में, और अब ये जो हुआ है नागौर में, बाड़मेर में, इस तरह की घटनाएं कैसे हो रही हैं और हमारी सरकार कर क्या रही है, नींद सो रही है, क्या कर रही है? सीरियसली लें इस चीज़ को। लोगों में जो अपराधी हैं उनमें बिल्कुल भय नहीं है, और जो पुलिस प्रशासन है वो भी पूरी तरह से अपनी कार्रवाई कर नहीं कर रहे हैं। वो लोग डर रहे हैं कि कैसे हम अपराधियों पे कुछ करें, कैसे हम एफआईआर दर्ज करें। लोग डर रहे हैं, एफआईआर दर्ज नहीं हो रही उनकी। वो पुलिस थाने जाते हैं, उनकी एफआईआर दर्ज नहीं होती है। मेरी भी एरिया में ऐसी बहुत सारी घटनाएं होती रहती हैं। हम लोगों को फ़ोन आते हैं कि आप जरा बोले प्रशासन को, पुलिस को कि कोई एफआईआर दर्ज करने को नहीं है, कोई हमारी सुनवाई नहीं करता है, कोई उसके बाद इन्वेस्टिगेशन नहीं होती है। तो इस तरह से तो कैसे चलेगा?
राज्यसभा के सांसद Diya Kumari जी बाघ के जो गायब हो रहे हैं रणथंभौर से, उस पर चिंता जाहिर कर रही थी और कह रही थी प्रदेश में बाघ और इंसान दोनों के एक जैसी स्थिति हो रखी है, कोई सुनवाई नहीं हो रही है। कैमरामैन चेतन के साथ शरद कुमार, जयपुर।